करने जा रहे हैं। उत्तर प्रदेश की इकोनॉमी में मूल रूप से देखा जाए तो औद्योगिक विकास की स्थितियां, पंद्रहवें वित्त आयोग की रिपोर्ट्स, प्रमुख आपके औद्योगिक संस्थान, प्रमुख उद्योग कहां कहां लगाए गए हैं, मेगा क्लस्टर और जो औद्योगिक गलियारों का विकास इत्यादि किया गया है, इससे रिलेटेड जो डेटा है वो हम यहाँ पर देखने वाले हैं। और दूसरी जो चीज़ आती है, आ, देखा जाए तो इकोनॉमिकल पोर्शन से यूपी से स्पेशल में आपको यूपी का बजट पूछा जाता है और उसके संबंधित कुछ आपका करंट का टॉपिक होता है। तो करंट की वीडियो आपको ऑलरेडी प्रोवाइड कराई जा चुकी हैं, वो आपको ज़रूर देख लेना है। बाकी का जो पोर्शन इकोनॉमिकल बचता है आज हम उसको कवर करने जा रहे हैं। तो एक एक करके यहाँ पर सारे इंपॉर्टेंट जो फैक्ट हैं वो हम इसमें देखेंगे कि उत्तर प्रदेश में कौन से प्रमुख उद्योग हैं, कहाँ कहाँ संचालित हो रहे हैं, किस प्रकार के निर्यातोन्मुखी केंद्र यहाँ पर कहाँ हैं, क्लस्टर्स कितने बनाए गए हैं, अन्य औद्योगिक केंद्र कहाँ हैं, निवेश परियोजनाएं कौन कौन सी हैं, औद्योगिक सिटी पार्क और कह सकते हैं कि इसमें निवेश क्षेत्र कहाँ कहाँ हैं। साथ ही उत्तर प्रदेश के निर्यात जोनों में हम देखेंगे किसने उत्तर प्रदेश के कौन से विभागों के माध्यम से तैयार देखे जाते हैं। ये सारा जो कह सकते हैं डेटा बेस्ड क्वेश्चन है वो भी हम इसमें देखेंगे। इसके अतिरिक्त उत्तर प्रदेश सरकार के दृष्टिकोण से जो पंद्रहवें वित्त आयोग की सिफारिशें रही हैं, ठीक है, कहने का मतलब है कि पंद्रहवें वित्त आयोग के द्वारा उत्तर प्रदेश को लेकर क्या-क्या अनुदान किस तरीके के यहाँ पर मिले हैं और क्या-क्या यहाँ पे अन्य सिफारिशें इनके लिए की गई हैं, वो सारी चीज़ें भी इसमें हम स्टडी करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए, उत्तर प्रदेश भारत जैसा ही एक कृषि आधारित अर्थव्यवस्था है और यहाँ पर मूल रूप से देखा जाए तो उद्योग उद्योग का जो योगदान है वो 21.7% है। यहाँ पर कृषि आधारित जो उद्योग है वो ज़्यादा अधिक विकसित है बजाय अन्य उद्योगों के। इसमें आप देख सकते हैं लघु और कुटीर उद्योग यहाँ पर यूपी में ज़्यादा विकसित आपको देखे जाते हैं। भारी उद्योग या कह सकते हैं इंडस्ट्रियल एरियाज में अगर हम देखें तो मूलतः यहाँ पर लघु और मध्यम उद्योगों के विकसित के स्वरूप को आप अधिक पाएंगे यूपी में। प्रदेश का जो सबसे बड़ा उद्योग है वो हथकरघा हथकरघा उद्योग है और प्रमुख औद्योगिक जो नगर है वो कानपुर है। साथ ही रोजगार की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा जो उद्योग है वो भी आपका हथकरघा उद्योग है। इसके अतिरिक्त उत्तर प्रदेश का मैनचेस्टर जैसी जो संज्ञा दी जाती है वो कानपुर को दी जाती है। देश में पंजीकृत जो कारखानों की संख्या के आधार पर अगर हम प्राथमिक तीन स्टेट्स की बात करें तो यहाँ पर तमिलनाडु, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश है। उसके बाद गुजरात और उत्तर प्रदेश का स्थान अगर बोले तो यहाँ पे पांचवें स्थान पे आता है। उद्योगों की स्थापना और उद्यमियों के मार्गदर्शन हेतु उद्योग बंधु की यहाँ पर उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा स्थापना की गई है। साथ ही प्रदेश में नोएडा एवं ग्रेटर नोएडा औद्योगिक क्षेत्र के विकास के माध्यम से प्रदेश के औद्योगिक विकास में यहाँ पर आ, आ, को बढ़ावा देने का प्रयास किया जा रहा है।
मूल रूप से देखा जाए तो औद्योगिक विकास के दृष्टिकोण से काफ़ी सारे निगम और यहाँ पे विकास प्राधिकरणों की भी स्थापना की गई है। सबसे पहले यहाँ पे बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश के अंतर्गत आने वाले कौन-कौन से प्रमुख उद्योग हैं। इसमें पहला है देखिए यहाँ पे आपका चीनी उद्योग। उत्तर प्रदेश में देखा जाए तो गन्ना उत्पादन के मामले में उत्तर प्रदेश का पहला स्थान आता है और उत्तर प्रदेश की सबसे महत्वपूर्ण नकदी फसलों में से एक आपकी गन्ना फसल है। गन्ने में गन्ने का जो टोटल क्षेत्रफल है उत्तर प्रदेश में वो देश के 50% जो होते हैं गन्ना क्षेत्रफल आपका सिर्फ यूपी में पाया जाता है, लेकिन चीनी उत्पादन में महाराष्ट्र के पश्चात दूसरे स्थान पर आता है। प्रथम जो चीनी मिल अंग्रेजों के द्वारा उत्तर प्रदेश में लगाई गई थी वो 1903 में प्रतापपुर देवरिया में लगाई गई और 1935 में गन्ना विकास की यहाँ पर स्थापना की गई। आगे चल के उन्नीस सौ अड़तालीस उनचास में गन्ना विकास परिषदों की भी यहाँ पर स्थापना की जाती है। गन्ने की खेती तथा चीनी उद्योग संबंधी तकनीकी जानकारी देने के लिए एवं प्रशिक्षण प्रदान करने के लिए 1975 में उत्तर प्रदेश गन्ना विकास संस्थान की यहाँ पर उत्तर प्रदेश राज्य सरकार के द्वारा स्थापना की जाती है। इसका आगे चल के नाम में परिवर्तन कर दिया जाता है और नाम यहाँ पर कर दिया जाता है लाल बहादुर शास्त्री गन्ना विकास संस्थान। उत्तर प्रदेश में गोंडा, गोरखपुर, वाराणसी, शाहजहांपुर, मुजफ्फरनगर में गन्ना शाखा प्रशिक्षण संस्थान भी खोले गए हैं और उत्तर प्रदेश गन्ना शोध परिषद का जो गठन है वो उन्नीस सौ छिहत्तर सत्तर में किया गया। उत्तर प्रदेश में सहकारी चीनी मिल संघ की स्थापना 1963 में की गई और उत्तर प्रदेश राज्य चीनी निगम लिमिटेड की स्थापना आपकी 1971 में की गई। तो डेटाबेस जो क्वेश्चन यहाँ पर है, गन्ने को लेकर जो क्वेश्चन बने हुए हैं वो मूल रूप से देखा जाए चीनी उत्पादन को लेकर, क्षेत्रफल को लेकर, सर्वाधिक यहाँ पर चीनी मिलों को लेकर, इस तरह के प्रश्न आपको आते हैं तो इनको आपको ध्यान रखना है। दूसरा उद्योग इसमें है सूती वस्त्र उद्योग। राम सहाय आयोग की संस्तुतियों के आधार पर 9 जनवरी 1977 को कंपनी अधिनियम 1956 की धारा इकसठ के तहत उत्तर प्रदेश में शक्ति चालित हथकरघा वित्त एवं विकास लिमिटेड की स्थापना की गई। प्रथम जो तीन राज्य हैं सूती वस्त्र उद्योग में, उसमें महाराष्ट्र, गुजरात और तीसरे नंबर पे आपका उत्तर प्रदेश का स्थान आता है। कृषि के पश्चात जो दूसरा सबसे बड़ा उद्योग है यहाँ पर आपको देखा जाए तो ये रोजगार देने के मामले में है। इसके अलावा सीतापुर की यहाँ पर देखा जाए तो दरिया, गाजीपुर का कटवर्क पर्दा, अमरोहा का पाइल वर्क, गोरखपुर का बेड कवर, गाजियाबाद का टेरी टावल एवं वाराणसी की सिल्क साड़ियां कलात्मक वस्त्रों के लिए यहाँ पर उत्तर प्रदेश में प्रसिद्ध हैं। साथ ही बनारस की रेशमी साड़ियां और लखनऊ के चिकन और रामपुर के दरी दरजोजी का काम जो है वो विश्व विख्यात है। ये आपको नाम याद रखने हैं, जिलों के नाम याद रखने हैं और किस प्रकार का वर्क यहाँ पर होता है। देखिए इकोनॉमिकल पोर्शन में इस तरीके के डेटाबेस क्वेश्चन आपको आते हैं इकोनॉमी में, ठीक है, कि रेशम की साड़ियाँ हैं या फिर आपका इस तरह का जो चिकन करी का काम हो गया, सिल्की साड़ियाँ हो गई, कटवर्क का पर्दा, ये सब कहाँ होता है, मिलान करने को लेकर भी कई बार इस तरह के प्रश्न आपको पूछे जाते हैं, इसलिए इनको ध्यान में रखना है। इसके अलावा प्रदेश में छींट व लिफाफों को छापने का कार्य जहांगीरपुरी, पिलखुआ, फर्रुखाबाद और मथुरा में है। साथ ही मथुरा में जो है मलमल की छपाई के लिए भी आपका प्रसिद्ध है। सर्वाधिक जो सूती वस्त्र की मिलें हैं वो कानपुर में स्थित हैं और प्रदेश में कंबल मुजफ्फरनगर, नजीबाबाद, मेरठ में बनाए जाते हैं। इसके अतिरिक्त उत्तर प्रदेश राज्य वस्त्र निगम की स्थापना उन्नीस सौ उनहत्तर में की गई, जिसको 1975 में एक पब्लिक लिमिटेड कंपनी के रूप में परिवर्तित कर दिया जाता है। इसी तरीके से केंद्र सरकार के द्वारा 2007 में हथकरघा निर्यात योजना प्रारंभ की गई, जिसके माध्यम से इन उद्योगों को बढ़ावा दिया जाए और इनके जो व्यवसाय, जो काम, कामगार हैं उनको यहाँ पर सहायता दी जा सके। अगला उद्योग है खादी व ग्रामोद्योग। उत्तर प्रदेश खादी एवं ग्रामोद्योग बोर्ड की स्थापना 1960 में खादी ग्रामोद्योग यहाँ पे चतुर्मुखी विकास के लिए की गई। एक ऐसा उद्योग जो ग्रामीण क्षेत्र में बिना विद्युत उपयोग के माल एवं सेवा का उपयोग कर सकता है और उसका निर्माण कर सकता है, उसे हम ग्रामोद्योग कहते हैं। ग्रामोद्योग में प्रति कारोबार जो कारो कारगर है, जो कारीगर है, वहां पर प्रति कारीगर पूंजी लागत करीब पचास हजार रुपए से अधिक यहाँ पर नहीं होती है। साथ ही राज्य सरकार के द्वारा गांधी जयंती के अवसर पर खादी के वस्त्र एवं कपड़ों की बिक्री पर 108 कार्य दिवस के लिए 10% छूट, अर्थात कि गांधी जयंती के अवसर पर 108 कार्य दिवसों के दौरान यदि आप खरीदारी करते हैं तो वहां पर खादी वस्त्रों की, तो वहां पर आपको 10%, कितना 10% की यहाँ पर डिस्काउंट भी दिया जाता है। ये ऐसा इसलिए किया जाता है ताकि खादी और ग्रामोद्योग के जो कह सकते हैं कपड़े इत्यादि हैं उनको यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ावा मिले, लोग खरीदते हैं और साथ साथ इससे जुड़े हुए रोजगार परक कह सकते हैं कारीगर हैं उनको भी यहाँ पर सहायता मिल सके। इसके अतिरिक्त ग्रामीण रोजगार सृजन कार्यक्रम चलाया गया, जिसके माध्यम से व्यक्तियों की 25 लाख का ऋण और 10% मार्जिन मनी अनुदान के रूप में यहाँ पर इस उद्योग को दी जाएगी। साथ ही या इस उद्योग को प्रारंभ कोई यदि करना चाहता है तो उसको इस प्रकार की सहायता दी जाएगी। उत्तर प्रदेश में अगला जो उद्योग है वो है रेशम उद्योग। रेशम उद्योग से रिलेटेड ध्यान रखिएगा कि भारत जो है रेशम उत्पादन में दूसरे स्थान पे है, पहला स्थान आपका चीन का है। भारत में चार प्रकार की रेशम यहाँ पर होती हैं, इसमें सहतूती रेशम, टसर, अरंडी और मूंगा सिल्क हैं। विशेष रूप से यहाँ पर मूंगा सिल्क का उत्पादन भारत में ज्यादा होता है। बात करें अगर हम उत्तर प्रदेश की, तो उत्तर प्रदेश में यहाँ पर देखा जाए तो विशेष रूप से एक उष्णकटिबंधीय और शीतोष्ण जलवायु होने के कारण यहाँ दो प्रकार की रेशम जो होती है यहाँ पर ज्यादा उत्पादित होती है। एक है आपका सहतूती रेशम और दूसरा है इसमें टसर रेशम।
इसके अलावा राज्य में रेशम का अधिकतर जो काम है वो वाराणसी, मऊ, मुबारकपुर और इटावा में होता है। साथ ही सर्वाधिक प्रदेश का जो योगदान है, ठीक है, और सर्वाधिक जो योगदान यहाँ पे होता है वो सहतूती रेशम का है रेशम वस्त्र उद्योग में। प्रदेश में उन्नीस सौ बानवे में प्रादेशिक कोऑपरेटिव सेरीकल्चर फेडरेशन का गठन किया गया, जो रेशम उत्पादन की वृद्धि के लिए यहाँ पर कार्य करता है। तो ये तो हो गया उत्तर प्रदेश में। यहाँ पर देख लें तो आपके प्रमुख जो उद्योग हैं। रेशम से रिलेटेड एक चीज़ यहाँ पर है कि उत्तर प्रदेश में कुछ अनुसंधान विकास संस्थान भी स्थापित किए गए हैं। तो कौन-कौन से रेशम अनुसंधान संस्थान हैं? पहला देखिए इसमें है आपका सहतूतो, सॉरी सहतूती रेशम का अनुसंधान विकास केंद्र, जो कि आपका सुभागपुर गोंडा में है। दूसरा टसर रेशम का अनुसंधान विकास केंद्र सोनभद्र में है और तीसरा एरी रेशम का अनुसंधान एवं विकास केंद्र आपका औरैया में है। तो तीन अलग-अलग प्रकार के रेशम जो हैं और तीनों ही रेशमों के जो होते हैं आपके अनुसंधान और विकास से जुड़े हुए जो संस्थान हैं यूपी में आपको स्थापित हैं। एक आपका गोंडा में है जो सहतूती रेशम से जुड़ा हुआ है, टसर रेशम से जुड़ा हुआ अनुसंधान संस्थान सोनभद्र में है और एरी रेशम से जुड़ा हुआ आपका अनुसंधान संस्थान औरैया में। चलिए अन्य कुछ फैक्ट यहाँ पर देख लेते हैं। जनेश्वर मिश्र राज्य हथकरघा पुरस्कार योजना जो होती है 2012-13 में प्रारंभ की गई, जिसके माध्यम से हथकरघा उद्योग से जुड़े हुए कारीगरों को यहाँ पर जो राज्य सरकार के द्वारा पुरस्कृत किया जाता है। इसके तहत यहाँ पे तीन कारीगरों को चुना जाता है जिन्हें प्रथम, द्वितीय, तृतीय स्थान के आधार पर एक लाख पचास हजार और पच्चीस हजार रुपए यहाँ पर पुरस्कृत किया जाता है। स्वरूप यहाँ पर यह भी है इस तरह के पुरस्कारों का, जिसके माध्यम से जो हथकरघा उद्योग में लगे हुए कार्यरत कर्मचारी हैं उन्हें बढ़ावा मिल सके, वो भी यहाँ पर इस उद्योग को अपनाएं। और दूसरा यहाँ पर जो फैक्ट ध्यान रखना है आपको, जनश्री बीमा योजना प्रारंभ की गई जो हथकरघा एवं पारलूम बुनकरों को लाभ पहुंचाने के लिए स्टार्ट की गई थी। इसमें खादी कामगारों की मृत्यु और विकलांगता की स्थिति में यहाँ पर अधिक सहायता प्रदान की जाएगी। इसमें 18 से 60 वर्ष के जो बुनकर हैं उनको इस योजना के तहत यहाँ पर सम्मिलित किया जाएगा। चलिए ये तो हो गया, हमने देख लिया उत्तर प्रदेश से संदर्भित आपके कुछ प्रमुख उद्योग से संबंधित डिटेलिंग। अब यहाँ पर देखिए, जैसा कि हम जानते हैं उत्तर प्रदेश एग्जाम की जो प्रकृति है, आ, खासकर हम अगर प्री एग्जाम की बात करते हैं तो वहाँ पर काफ़ी सारे वन लाइनर क्वेश्चन बनते हैं। तो इस वन लाइनर क्वेश्चन में जो इकोनॉमिकल बेस्ड आपको क्वेश्चन यदि करंट से नहीं आता है, और करंट से, क्योंकि करंट में अगर क्वेश्चन आता है तो वो आपका ज़्यादातर जो योजनाएं इकोनॉमिकल चलाई गई हैं या कोई नीति लेकर आई गई है या बजट में उन्होंने जो बोला है उससे रिलेटेड क्वेश्चन बनता है। लेकिन यदि सरकार यदि यहाँ से क्वेश्चन नहीं आते हैं तो उसका आधार बनता है इस तरीके के प्रश्न जो हम यहाँ पे पढ़ने जा रहे हैं। जैसे कि उत्तर प्रदेश के कौन से उद्योग कहाँ पर स्थापित हैं, मुरादाबाद में है, या फिर कैंची उद्योग कहाँ पर है, ताला कहाँ का फेमस है, इस तरह के क्वेश्चन भी आपको वहाँ पर बनते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हम देखने जा रहे हैं कि कौन कौन सा आपका उद्योग कहाँ कहाँ यूपी में आपको स्थापित है।
तो सबसे पहले यहाँ पर जो पहला हम डेटा देखने जा रहे हैं वो उत्तर प्रदेश में जो नौ गन्ना परिक्षेत्र हैं, कितने हैं सबसे पहले तो यही ध्यान रखना है। उत्तर प्रदेश में आपको नौ गन्ना परिक्षेत्र हैं, कौन कौन से हैं? सबसे पहला गन्ना परिक्षेत्र है मेरठ और इसके अंतर्गत जो जिले आते हैं उसमें है मेरठ, गाजियाबाद, बुलंदशहर, बागपत, हापुड़, पांच जिले आते हैं मेरठ गन्ना परिक्षेत्र के अंतर्गत। दूसरा गन्ना परिक्षेत्र है आपका सहारनपुर, जिसके अंतर्गत तीन जिले आते हैं, सहारनपुर, मुजफ्फरनगर, शामली। तीसरा है लखनऊ, लखनऊ के अंतर्गत लखनऊ, लखीमपुर खीरी, सीतापुर, रायबरेली, हरदोई, फर्रुखाबाद, कानपुर, इटावा, इटावा को मिलाकर टोटल आठ जिले यहाँ पे लखनऊ गन्ना परिक्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। चौथा यहाँ पर है फैजाबाद, जिसमें आपको फैजाबाद, वाराणसी, जौनपुर, गाजीपुर, बाराबंकी और सुल्तानपुर मिलाकर कुल छह जिले इसके अंतर्गत आते हैं। गोरखपुर गन्ना परिक्षेत्र में चार जिले आते हैं, जिसमें गोरखपुर, बस्ती, महाराजगंज और सिद्धार्थनगर हैं। देवीपाटन में गोंडा, बलरामपुर, बहराइच यहाँ पर तीन जिले आते हैं। मुरादाबाद में बिजनौर, मुरादाबाद, रामपुर, अमरोहा और संभल के पांच जिले यहाँ पर आपको मुरादाबाद गन्ना परिक्षेत्र में आते हैं। इसी तरीके से देवरिया के अंतर्गत देवरिया, कुशीनगर, मऊ, बलिया और आजमगढ़ पांच जिले आते हैं। और नौवां जो यहाँ पे गन्ना परिक्षेत्र है बरेली का है, और बरेली में देखा जाए तो बरेली स्वयं है, पीलीभीत, शाहजहांपुर, बदायूं, अलीगढ़, मथुरा और कासगंज, सात जिले यहाँ पर आपको इसके अंतर्गत आते हैं। तो ये चीज ध्यान रखिएगा कितने हैं, टोटल नौ हैं। कई बार आपको हो सकता है यहाँ पर ये जिले ना पूछ के सिर्फ यही पूछ लें कि निम्नलिखित में से कौन सा गन्ना परिक्षेत्र इसके अंतर्गत आता है या नहीं है। तो ये नौ जिले कम से कम आपको ध्यान रखने हैं, कौन से हैं एक बार। तो नौ गन्ना परिक्षेत्र हैं मेरठ, सहारनपुर, लखनऊ, फैजाबाद, गोरखपुर, देवीपाटन, मुरादाबाद, देवरिया, बरेली। कम से कम ये जरूर आपको यहाँ पे याद होना चाहिए। दूसरा एक प्रश्न बनता है जो उत्तर प्रदेश से रिलेटेड, और यहां से काफी प्रश्न पूछे जा चुके हैं और ये चांसेस हैं कि ये आपको आगे भी पूछे जाएंगे। प्रदेश के प्रमुख लघु कुटीर और हथकरघा उद्योग, जो कि काफी यहाँ पे प्रश्न बनते हैं, जैसे कि कालीन और दरी का काम कहाँ होता है, हथकरघा सूती वस्त्र कहाँ बनते हैं, रेशमी रेशमी साड़ियां जिले में कौन किस जिले में यहाँ पे बनाई जाती हैं। तो ये जो क्वेश्चन है इसके लिए आपको यहाँ पर इसको ध्यान से सुनना है। पहला, कालीन और दरिया उद्योग कहाँ कहाँ किस किस जिले में है यूपी में? तो मिर्जापुर, आगरा, मथुरा, बरेली और अलीगढ़ में यहाँ पे कालीन और दरिया काम होता है। कंबल उद्योग मुजफ्फरनगर, नजीबाबाद और मेरठ में। रेशमी साड़ियां वाराणसी में। हथकरघा सूती वस्त्र उद्योग मेरठ, सिकंदराबाद, धामपुर, देवबंद, इटावा, बाराबंकी और जेपी नगर में। हथकरघा रेशमी जो वस्त्र बनते हैं वो वाराणसी, बिलासपुर, मऊ और संडीला में, जबकि चिरन सॉरी जरी चिकन पर गोटे का जो काम है वो दो जिलों में, लखनऊ और वाराणसी में होता है। इसी तरीके से चिकन का काम आपका सिर्फ लखनऊ में होता है। तो ये आपको ध्यान रखना है, ये जो लघु कुटीर और हथकरघा उद्योग से रिलेटेड काम है।
इसके अलावा कई सारे उद्योग ऐसे हैं जो पीतल और अन्य धातु से रिलेटेड उद्योग भी यूपी में लगाए गए हैं। जैसे कि पीतल की मूर्तियां यूपी के किन जिलों में बनती हैं? तो मथुरा और मुरादाबाद दो जिले हैं। इसी तरीके से पीतल के बर्तन कहां कहां बनाए जाते हैं? तो मुरादाबाद, वाराणसी, मिर्जापुर, शामली, हापुड़, अतरौली, बड़ौत, फर्रुखाबाद और हाथरस। इसी तरीके से बर्तनों पर कलाई व नक्काशी का काम मुरादाबाद और मिर्जापुर में होता है, तो वहीं पीतल के सरौते और कैंची जो बनाने का काम आपका अलीगढ़, मथुरा, मेरठ, हाथरस और रामपुर में होता है। लोहे के बाट बनाना सहारनपुर और आगरा में, जबकि ताला और चाकू बनाने के लिए अलीगढ़ आपका फेमस है। इसी तरीके से कत्था जो उद्योग है वो बरेली में है। तो ये सारे जो उद्योग हैं मूल रूप से आपको देखा जाए तो इनको ध्यान रखना है। इसके अलावा अगला है लकड़ी और फर्नीचर से रिलेटेड उद्योग यूपी में कहां कहां हैं। सबसे पहले लकड़ी के खिलौने यूपी के किन जिलों में बनाए जाते हैं? तो दो हैं, लखनऊ और वाराणसी में लकड़ी के खिलौने से रिलेटेड आपके उद्योग डेवलप हैं। लकड़ी का जो फर्नीचर का काम है वो बरेली, हाथरस, आगरा और वाराणसी में होता है। इसी तरह लकड़ी पर नक्काशी का जो काम है वो सहारनपुर और नागीनाथ में होता है। खेल का सामान मेरठ और आगरा में बनता है, जबकि बेंत और छड़ियां जो होती हैं वो बरेली में बनती हैं। तो ये यहां पर हमने देख लिया आपको हथकरघा, लघु उद्योग, पीतल उद्योग और लकड़ी का उद्योग। इसके अलावा अन्य भी कई प्रकार के उद्योग होते हैं। तो यहाँ पर अन्य कौन-कौन से उद्योग हैं और यूपी में कहां-कहां यहाँ पर डेवलप हुए हैं, जैसे कि चीनी मिट्टी के बर्तन बनते हैं खुर्जा, गाजियाबाद और लखनऊ में। इत्र का निर्माण कन्नौज, गाजियाबाद, लखनऊ, जौनपुर और नैनी में। इसके बाद कागज उद्योग, जो हस्त निर्मित कागज बनाए जाते हैं वो आपका मथुरा, कालपी और कागजी सराय में। इसी तरह तबला, बांसुरी, हारमोनियम जैसे वाद्य यंत्रों का जो निर्माण है वो आपका मेरठ, लखनऊ और कानपुर में किया जाता है। साथ ही चूड़ी उद्योग आपका देखा जाए तो आगरा में, दिया सलाई यहाँ पर देखें, सॉरी मिट्टी खिलौने आपके आगरा में, चूड़ी उद्योग फिरोजाबाद में, दिया सलाई का काम बरेली में, कागज उद्योग सहारनपुर में, पीतल उद्योग मुरादाबाद में, कालीन उद्योग मिर्जापुर में, चीनी उद्योग गोरखपुर, गोंडा, बहराइच, बांस उद्योग आपका बरेली में, सिगरेट निर्माण का जो उद्योग है सहारनपुर और गाजियाबाद में होता है, साबुन उद्योग गाजियाबाद, आगरा और कानपुर में, जूट उद्योग कानपुर और गोरखपुर, जबकि औषधि निर्माण उद्योग आपका कानपुर और लखनऊ में यहाँ पर होते हैं। तो ये हमने यहाँ पर जितने भी प्रकार के आपके उद्योग हैं यहाँ से आपको ध्यान रखना है, ये आपके प्रश्न बनते हैं, इनको ध्यान रखिएगा। ठीक है, मैं यहाँ पे स्टार लगा दे रहा हूँ क्योंकि यहाँ से आपको प्रश्न आते ही आते हैं, इनको आपको ध्यान रखना है।
चलिए आइए बात करते हैं अब उत्तर प्रदेश है, इसके विकास के लिए। देखिए मूल रूप से हम जैसे बात करते हैं कि उत्तर प्रदेश एक कृषि आधारित अर्थव्यवस्था है, लेकिन ये हमेशा कृषि आधारित आप नहीं रह सकते और अगर आप कृषि आधारित एक अर्थव्यवस्था है तो आपके डेवलप होने के चांसेस हमेशा बहुत कम रहते हैं, सीमित रहते हैं, क्योंकि वहां पे आपकी इनकम जनरेशन जो होती है वो आपकी सीमित रहती है। तो यहाँ पर उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा कृषि उद्योग के इतर अन्य सर आ, कह सकते हैं कि विनिर्माण और सेवा सेक्टर जैसे उद्योगों को डेवलप करने के लिए यहाँ पर उत्तर प्रदेश में औद्योगिक विकास प्राधिकरणों की स्थापना की गई। ये प्राधिकरण अलग अलग जिलों में स्थापित किए गए और इनके अलग अलग अपने काम भी थे। इसके अलावा इन विकास प्राधिकरणों ने वर्तमान समय तक अगर हम देखें तो कई सारे प्रोजेक्ट ओपन किए हैं और कई सारी चीज़ों को डेवलप किया है, जिसके कारण अगर हम देखें तो उत्तर प्रदेश का जो औद्योगिक विकास है वो काफ़ी तेजी से हुआ है पिछले कुछ सालों में। तो आइए समझते हैं इनकी भूमिका क्या है, कौन कौन से प्रोजेक्ट इनके माध्यम से शुरू किए गए हैं और क्या इनका रोल है। तो सबसे पहले उत्तर प्रदेश के जो प्रमुख औद्योगिक विकास प्राधिकरण हैं, इसमें राज्य के औद्योगिक विकास में तेजी लाने के लिए जो प्रथम औद्योगिक विकास प्राधिकरण की स्थापना की गई थी वो नोएडा में की गई थी 1976 में। उसके पश्चात आगे चल के कई अन्य आपके विकास प्राधिकरण स्थापित किए गए, जिसमें से था गोरखपुर औद्योगिक विकास प्राधिकरण, जिसे गीडा के नाम से भी जानते हैं। इसकी स्थापना यहाँ पर न्यू गोरखपुर आवासीय योजना, ट्रांसपोर्ट नगर, अप्रैल पार्क और टेक्सटाइल पार्क यहाँ पर स्थापित करने के लिए की गई। साथ ही इसके द्वारा यहाँ पे एक फूड पार्क की स्थापना 105 एकड़ में यहाँ पर की जा रही है। तो आप देख सकते हैं कि गोरखपुर औद्योगिक विकास प्राधिकरण ने किस तरीके से गोरखपुर उसके आसपास के एरिया को डेवलप करने का कार्य किया। एक और यहाँ पर है सतहत्तरिया औद्योगिक विकास प्राधिकरण, जिसे हम सीडा भी कहते हैं। इसकी स्थापना 1989 में की गई। इस प्राधिकरण का जो काम है वो जौनपुर के तहसील मछली नगर के ग्रामों में अधिसूचित है और मूल रूप से यह क्षेत्र जो है इलाहाबाद जौनपुर के मार्ग के पास से, और जो जौनपुर मूल रूप से हम कहें कि मुख्यालय कह सकते हैं आप, मुख्यालय से ये आपको सैंतालीस किलोमीटर की दूरी पर इलाहाबाद जौनपुर के मार्ग पर यहाँ पर ये स्थित है। और यहाँ पर जो विकास प्राधिकरण है जो मूल रूप से और जौनपुर के आसपास के एरिया को डेवलप करना है। इसी तरीके से भदोही औद्योगिक विकास प्राधिकरण, जिसे हम बीडा कहते हैं, ये मिर्जापुर मंडल के भदोही जिले में यहाँ पर इसे विकसित किया जा रहा है और इसका काम है कि प्रदेश में जो लघु उद्योगों का विकास करना और उनके माध्यम से जो भी आ, कह सकते हैं कि काम किया गया है, जो भी उत्पाद बनाए गए हैं, उनके निर्यात को प्रोत्साहन करने का कार्य। लखनऊ औद्योगिक विकास प्राधिकरण, जिसे लीडा कहते हैं, ये लखनऊ के उनचास गांव और उन्ना उन्नाव के 43 गांवों को मिला करके इसको बनाया गया है 2005 में। इसका जो मुख्यालय है वो आपका लखनऊ में है और इसने कई प्रकार के यहाँ पे डेवलपमेंट किए हैं, आपके उद्योग में विकास किया है, इलेक्ट्रॉनिक सिटीज डेवलप कर रहे हैं, इलेक्ट्रॉनिक हब बना रहा है लखनऊ को और अन्य तरीके के विकास कार्यक्रम हैं।
यमुना एक्सप्रेसवे औद्योगिक विकास प्राधिकरण जो 24 अप्रैल 2001 को इसका गठन किया गया, इसके अंतर्गत ग्यारह गांव हैं, एक हज़ार एक सौ सत्तासी गांव यहाँ पर इस विकास प्राधिकरण के अंतर्गत आते हैं और कई सारे जिलों के गांव हैं, पर्टिकुलर एक जिले में नहीं है बल्कि गौतम बुद्ध नगर, अलीगढ़, आगरा, मथुरा और यहाँ पर इन जनपदों को मिलाकर के इसका निर्माण किया गया है। साथ ही यहाँ पर जेबी ग्रुप के द्वारा एक आपका भारत का पहला फार्मूला वन रेसिंग ट्रैक भी यहाँ पर बनाया गया है। इसी तरीके से उत्तर प्रदेश राज्य औद्योगिक विकास निगम लिमिटेड, जिसको हम यूपीएसआईडीसी कहते हैं, इसकी स्थापना 1961 में की गई और यह प्रदेश की औद्योगिक एवं स्थापना विकास हेतु यहाँ पे एक प्रमुख संस्थान के रूप में तब से कार्य कर रहा है। इसके द्वारा अब तक कई प्रकार की औद्योगिक विकास परियोजनाओं को यहाँ पर संचालित किया गया है। आइए देखते हैं कौन कौन से यहाँ पर यूपी में कौन कौन से यहाँ पर देखिए आपको इसको ध्यान रखना है, इसको ध्यान रखना है क्योंकि यहाँ से आपके कुछ प्रश्न अभी हाल फिलहाल एक दो पिछले एक दो सालों के पेपर में आपको पूछा गया है। अब देखिए यहाँ पे जो परियोजनाएं अब तक शुरू की गई हैं और किस जिले में शुरू की गई हैं वो भी यहाँ पे ध्यान रखिएगा। पहला है ट्रांस गंगा हाईटेक सिटी, ये आपको उन्नाव में यहाँ पे डेवलप किया जा रहा है। दूसरा है सरस्वती हाईटेक सिटी जो प्रयागराज में डेवलप किया जा रहा है। डिबियापुर प्लास्टिक पार्क औरैया में बनाया जा रहा है। वहीं परफ्यूम पार्क आपका कन्नौज में डेवलप कर रहे हैं। बहेड़ी औद्योगिक पार्क बरेली में, जबकि सेवन सिटीज थीम पार्क आपको आगरा में बनाया जा रहा है। Mega leather sorry mega leather cluster project Kanpur में और मंधाना पार्क आपका कानपुर में, ये दोनों ही प्रोजेक्ट आपको कानपुर में डेवलप हो रहे हैं। ट्रांस दिल्ली सिग्नेचर सिटी जिसे हम कहते हैं ट्रोनिका सिटी, ये आपको गाजियाबाद में बनाई जा रही है। और वहीं मुरादाबाद विशेष आर्थिक क्षेत्र आपका मुरादाबाद में डेवलप किया है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर इसमें आपको पार्क भी हैं, इसमें आपको इकोनॉमिक जोन्स भी हैं, इसमें आपको थीम पार्क हैं, इसमें आपकी हाईटेक सिटीज हैं, इसमें आपके लेदर क्लस्टर्स हैं। तो यहाँ पर अलग अलग प्रकार के डेवलपमेंट आपको यूपी में पूरे आपको देखने को मिलते हैं और ये आपको डेवलपमेंट इन्हीं आपकी जो विकास प्राधिकरण है इन्हीं की देन है। ये ऑलरेडी डेवलप हो रहे हैं। इसके अलावा भी कई सारी आपकी निवेशिक परियोजनाएं भी लाई गई हैं जिसके माध्यम से विदेशी और आंतरिक निवेश को यूपी में आकर्षित किया गया है। कौन कौन से हैं? तो इसमें एक है आपका मेगा फूड पार्क जो बरेली में डेवलप किया जाएगा, इत्र सुगंध पार्क कन्नौज में है, वस्त्र टेक्सटाइल टेक्सटाइल पार्क वाराणसी में, आईटी पार्क लखनऊ में, रक्षा डिफेंस पार्क कानपुर में, फार्मास्यूटिकल्स पार्क लखनऊ में, hitech industrial township project Bulandshahr में, थीम पार्क सेवन सिटीज आपका आगरा में। ये सारी डेवलपमेंट भी आपको प्रमुख निवेश परियोजनाओं के तौर पर यूपी देखता है। और एक और चीज है जो पूर्वी समर्पित मालभाड़ा कॉरिडोर प्रोजेक्ट जो दादरा से यहाँ दादरी से लेकर के आपके मुगल सराय तक डेवलप है, यहाँ पर ये सारी डेवलपमेंट भी आपको यूपी में देखने को मिल रही है। तो ये सारा जो काम है ये आपको इन्हीं विकास प्राधिकरणों के माध्यम से किया जाता है।
इसके साथ साथ इसमें जो योगदान है वो आपके कुछ निगमों का भी है। नगर निगम जो होते हैं उनके माध्यम से जो कार्य किए जाते हैं। तो उत्तर प्रदेश में यहाँ पर कई सारे अलग अलग नगर निगम तो आपके मोस्टली हमने पढ़ा है जिस तरीके से पंचायत और नगर निकाय होते हैं, लेकिन ये नगर निगम के अलावा इनको पर्टिकुलर किसी कार्य विशेष के लिए एक अलग से यहाँ पे कंपनी के रूप में डेवलप किया जाता है। कौन कौन से हैं इसमें? एक है आपका उत्तर प्रदेश वित्तीय निगम, ठीक है। उत्तर प्रदेश जो वित्तीय निगम है ये आपको स्थापना 1 नवंबर उन्नीस सौ चौवन को किया गया, जिसका कार्य यहाँ पर लघु एवं कुटीर उद्योगों के विकास के लिए काम करना है। साथ ही यहाँ पर इनके सर्वांगीण विकास के लिए सुदृढ़ आधारित संरचना को डेवलप करना है। दूसरा है प्रादेशिक औद्योगिक एवं पूंजी निवेश निगम प्रदेश, जिसे हम पिकअप भी कहते हैं, ये लखनऊ में आपको बनाया गया। इसकी स्थापना 1972 में की गई और इसके जो उद्देश्य हैं, जिसमें पहला यह है कि जितने भी मध्यम और बृहद स्तर के उद्योग हैं उनको ये सहायता देगा। दूसरा, मर्चेंट बैंकिंग की सुविधा प्रदान करेगा व्यापारियों को। और तीसरा, औद्योगिक परियोजनाओं में प्रत्यक्ष प्रेरक के रूप में यह कार्य करेगा। इसके अलावा इनके द्वारा कई प्रकार के अलग-अलग कह सकते हैं क्षेत्रों में काम किया गया और उद्योगों को स्थापित करने में मदद की गई, जैसे इलेक्ट्रॉनिक्स, दूरसंचार, फूड प्रोसेसिंग, रसायन और कागज उद्योग इसमें से प्रमुख हैं। इसके बाद उत्तर प्रदेश लघु उद्योग निगम लिमिटेड कानपुर में इसे डेवलप किया गया है, उन्नीस सौ अट्ठावन में इसे स्थापित किया गया और लघु उद्योगों के विकास हेतु कानपुर, प्रयागराज, लखनऊ, बरेली में यहाँ पर इसके क्षेत्रीय कार्यालय भी स्थापित किए गए। इसके अलावा उत्तर प्रदेश निर्यात निगम लिमिटेड की स्थापना लखनऊ में की गई 20 जनवरी उन्नीस सौ छियासठ को और इसका जो मूल काम था निर्यात और आयात को प्रोत्साहन देने के साथ हस्तशिल्प कला का विकास करना। राज्य चर्म विकास एवं विपणन निगम लिमिटेड जो कि आगरा में इसे स्थापित किया गया, जो 12 फरवरी उन्नीस सौ उन्यासी को, जिसका उद्देश्य था औद्योगिक एवं विकसित तरीके यहाँ पर बनाएँ। साथ ही यहाँ पर जो पादुकाएँ अर्थात जो चप्पलें इत्यादि अन्य प्रकार के चमड़े इत्यादि के उद्योग यहाँ पर डेवलप हैं, उनके लिए एक विपणन मार्केट डेवलप किया जाए, कार्यरत इकाइयों के विपणन के लिए बाजार ढूंढा जाए और कुटीर चर्म उद्यमियों के माल के विक्रय के लिए यहाँ पे विपणन की व्यवस्था की जाए। तो यहाँ पर देखिए, ये आपको चमड़े के उद्योग से रिलेटेड, चाहे वो उद्यमी हो, व्यापारी हो या फिर वहाँ पे कामगार हो, उनके यहाँ पर सहायता के लिए इसको डेवलप किया गया है। साथ ही यहाँ पर उनकी मार्केटिंग किस तरीके से की जाए और उनके लिए मार्केट उपलब्ध कराने का भी काम ये करेंगे। उत्तर प्रदेश इलेक्ट्रॉनिक्स निगम लिमिटेड, जिसे अपट्रॉन भी कहते हैं, लखनऊ में अठारह सौ, सॉरी, उन्नीस सौ छिहत्तर में इसे एक कंपनी के रूप में स्थापित किया गया। राज्य सरकार के द्वारा लखनऊ, आगरा, नोएडा, वाराणसी में प्रौद्योगिकी पार्कों की स्थापना हेतु निगम को धनराशि भी उपलब्ध कराई गई है। कंप्यूटर शिक्षा के क्षेत्र में अपट्रॉन के द्वारा दिल्ली, गुरदासपुर, पटना एवं ढाका में 5 नवीन फ्रेंचाइजी की भी इसके द्वारा नियुक्ति की गई। साथ ही ग्रामीण क्षेत्रों में कंप्यूटर साक्षरता योजना को प्रारंभ करने के लिए बाह, अर्थात जो बाह एक क्षेत्र है जो कि आगरा में पड़ता है, और दूसरा अंतरौली जो अलीगढ़ में है, यहाँ पर भी केंद्रों की इनके द्वारा स्थापना की गई है।
ग्रेटर नोएडा में देश के सबसे बड़े नॉलेज पार्क की भी यहाँ पर स्थापना की जा रही है। तो इनके द्वारा कंप्यूटर, साक्षरता, प्रौद्योगिकी पार्कों इत्यादि की स्थापना देखा जाए तो ये आपके उत्तर प्रदेश इलेक्ट्रॉनिक निगम लिमिटेड का काम है। ट्रोनिका सिटी जिसकी हम बात कर रहे थे, जिसका नाम भी यहाँ पर आगे चलकर डेवलप किया गया, ट्रांस दिल्ली सिग्नेचर कर दिया गया है। तो ट्रोनिका सिटी है क्या? देखिए, यह 2000 एकड़ में विस्तृत लोनी गाजियाबाद का एक क्षेत्र है। यह यमुना नदी के पश्चिम और दिल्ली सहारनपुर के रोड पर यहाँ पर पूरब में स्थित है। यह औद्योगिक क्षेत्रों के समग्र विकास की ओर ध्यान में रखते हुए 1990 में इसका विकास किया गया था और 7 जुलाई 2014 को इसका नाम बदल के उत्तर प्रदेश राज्य औद्योगिक निगम के द्वारा कर दिया गया आपको trans Delhi signature. Tronica city तक यहाँ पर राज्य सरकार के द्वारा मेट्रो रेल लाइन भी यहाँ पर डेवलप की जाएगी और इस तरीके से यहाँ पर उत्तर प्रदेश में जो औद्योगिक विकास के प्राधिकरण के लेकर यहाँ पे आप काम देख सकते हैं, किस तरीके से ये प्राधिकरण आपको अलग अलग प्रोजेक्ट्स पर काम कर रहे हैं। चलिए इसके बाद आगे देखते हैं। ये तो हो गए आपके जितने भी निगम हैं या विकास प्राधिकरण हैं, उनके द्वारा कौन कौन से काम किए जा रहे हैं, किस किस प्रकार के उद्योगों को यहाँ पे सहायता दिए जा रहे हैं। अब अगला इसमें आता है, हमने अभी पढ़ा कि पूर्वी और पश्चिमी दो प्रकार के गलियारे भी यूपी में डेवलप किए जा रहे हैं। जब भी हम इकोनॉमिक कॉरिडोर्स की बात करते हैं, इसका उद्देश्य समझ लीजिए, बाकी अभी हम इनको देखेंगे। पूर्वी और पश्चिमी जो गलियारा है यूपी से अगर गुजरता है तो इस प्रकार के जो कॉरिडोर्स हैं, एक तरफ तो आपको उद्योग के डेवलप होने के पहले आपको रोजगार देता है, क्योंकि जब तक ये बन के तैयार नहीं हो जाता है तब तक ये किसी काम का नहीं है, लेकिन जब तक ये बन रहा है उस दौरान लोगों को रोजगार मिलेगा और बनने के बाद जो भी यहाँ पर आपको डेवलपमेंट होगी, उद्योग आपको डेवलप होंगे, ठीक है, रोजगार यहाँ पर अन्य लोगों को मिलना प्रोवाइड होंगे, निर्यात आयात यहाँ पे आपका बनना शुरू हो जाएगा, देश के अन्य अन्य क्षेत्रों के साथ आपका एक जुड़ाव यहाँ पर डेवलप हो जाएगा और आप एक केंद्र के रूप में डेवलप होने से यहाँ पर आपके औद्योगिक विकास आपके तीव्र हो सकते हैं। इसी दृष्टिकोण से देखा जाए तो यूपी में पूर्वी और पश्चिमी दोनों ही औद्योगिक गलियारे होकर गुजरते हैं और यूपी के लिए उसके विकास के लिए बहुत जरूरी पहलू है। तो समझते हैं यहाँ पर ये दोनों ही गलियारे किस किस क्षेत्र से होकर गुजरेंगे और क्या क्या यहाँ पर आपको सहूलियतें मिलने वाली हैं। सबसे पहले समझते हैं यहाँ पे पूर्वी औद्योगिक गलियारे के बारे में। ये जनवरी 2016 में राज्य अवस्थापना एवं औद्योगिक विकास विभाग तथा विश्व बैंक के सदस्यों के मध्य एक सहमति बनी, जिसके तहत 2450 करोड़ रुपए की लागत से उत्तर प्रदेश औद्योगिक पुनरुद्धार परियोजना के अंतर्गत तीन क्षेत्र यूपी में विकसित किए जाएंगे। विश्व बैंक इस राशि के अर्थात इसमें जितनी भी लागत आ रही है उसका 70 परसेंट यहाँ पर लोन देगा, बाकी 30 परसेंट जो होती है राज्य सरकार यहाँ पे अपना वाहन सॉरी यहाँ पर सरकार के द्वारा लागत वहन की जाएगी। अब यहाँ पे समझिएगा कि मूल रूप से जो पूर्वी औद्योगिक गलियारा है ये आपको अमृतसर से प्रारंभ होकर कोलकाता तक जाएगा और आपको पता है यदि आपको पंजाब से आपको कोलकाता की ओर जाना है तो आपको यूपी के राज्य से होकर गुजरना पड़ेगा। ऐसी स्थिति में टोटल जो पूर्वी औद्योगिक गलियारे की जो लंबाई है वो 1840 किलोमीटर है और इस 1840 किलोमीटर में से 57% अर्थात कि कह सकते हैं आप 1046 किलोमीटर जो क्षेत्र है वो उत्तर प्रदेश से होकर गुजरने वाला है। ऐसी स्थिति में उत्तर प्रदेश के 18 जिले इसके अंतर्गत आपको सम्मिलित होंगे और सहारनपुर राज्य से यहाँ पर ये आपका पूर्वी औद्योगिक जो गलियारा है वो सहारनपुर राज्य से एंटर करेगा और यहाँ पर चंदौली राज्य से आपको बाहर निकलेगा, अर्थात कोलकाता की तरफ आपको जाएगा। इस दौरान इसमें 40 स्टेशन स्थापित किए जाएंगे और 18 जिले इसके अंतर्गत सम्मिलित हैं। अन्य जो जिले यहाँ पर हैं जैसे कि मेरठ हो गया, हापुड़, खुर्जा, अलीगढ़, हाथरस, आपका भापुर, कानपुर, प्रयागराज, टुंडला, इटावा, प्रेमपुर, मुगलसराय इत्यादि जो जिले हैं वो इसके अंतर्गत आने वाले हैं। पूर्वी औद्योगिक गलियारे के साथ साथ दूसरा जो गलियारा इसमें आपका है पश्चिमी औद्योगिक गलियारा है। इसके अंतर्गत ग्रेटर नोएडा के प्रस्तावित प्रथम अली बर्ड परियोजना की एकीकृत टाउनशिप का शिलान्यास यहां पर किया जाएगा और इसमें केंद्र और राज्य सरकार की जो हिस्सेदारी है वो 50-50% है। पश्चिमी जो औद्योगिक गलियारा है ये आपको एक हजार चार सौ तिरासी किलोमीटर लंबा है और उत्तर प्रदेश से ये आप उत्तर प्रदेश का एक क्षेत्र है जिसे हम दादरी कहते हैं। दादरी से प्रारंभ होकर ये दिल्ली, हरियाणा, राजस्थान, गुजरात से होकर मुंबई के जे एल नेहरू पोर्ट तक यहां पर आपको जाएगा। 12% जो क्षेत्र है यहाँ पर उत्तर प्रदेश का हिस्सा इसमें सम्मिलित होना है और यहाँ पर 12 जिलों, सॉरी, राज्य के 12 जिले करीब यहाँ पे तीन हजार छत्तीस हजार अड़सठ वर्ग किलोमीटर का क्षेत्र इसके अंतर्गत प्रस्तावित है जिसे डेवलप किया जाएगा। इसके अंतर्गत दो विकास क्षेत्र आपको यूपी में बनाए जाएंगे। पहला विकास क्षेत्र का नाम रहेगा इसमें दादरी, नोएडा, गाजियाबाद और दूसरा इसमें रहेगा मेरठ, मुजफ्फरनगर औद्योगिक विकास, विकास क्षेत्र। इसमें से जो दादरी, नोएडा और गाजियाबाद वाला आपका विकास क्षेत्र है ये आपके दिल्ली, मुंबई जिसे हम पूर्वी औद्योगिक गलियारा कहते हैं, सॉरी पश्चिमी औद्योगिक गलियारा कहते हैं, उस परियोजना के सात निवेश क्षेत्रों में से एक का हिस्सा है। साथ ही दादरी एक ऐसा क्षेत्र है, ध्यान रखिएगा, दादरी जो क्षेत्र है यूपी का, यहां पर आपको पूर्वी और पश्चिमी दोनों ही औद्योगिक गलियारे जो हैं आपको आकर जुड़ेंगे, तो इस नाम को ध्यान रखिएगा। दादरी एक क्षेत्र है, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। दादरी जो है वो आपका पूर्वी और पश्चिमी औद्योगिक गलियारे यहाँ पर दोनों ही आकर मिलने वाले हैं। चलिए ये तो हो गया आपको उत्तर प्रदेश में हमने पूर्वी और पश्चिमी औद्योगिक गलियारे देख लिए। अब कुछ क्वेश्चन और इस तरीके से पूछे जाते हैं जैसे कि पर्टिकुलर किसी जिले को किसी अन्य नाम से भी जानते हैं, उपनाम के तौर पर भी हम इसे कह सकते हैं, है ना, और या फिर आपको औद्योगिक सिटीज कह सकते हैं, पार्क और अन्य प्रकार के डेवलपमेंट आपको इन सिटीज में हुई हैं, तो कौन-कौन से हैं वो देख लेते हैं।
पहला है उत्तर प्रदेश का जो प्रथम निर्यात संवर्धन औद्योगिक पार्क है वो ग्रेटर नोएडा में स्थापित किया जा रहा है। ध्यान रखिएगा, उत्तर प्रदेश का प्रथम निर्यात संवर्धन औद्योगिक पार्क कहां बनाया जा रहा है? तो ग्रेटर नोएडा में आपका बन रहा है। इसी तरीके से apparel park Ghaziabad, leather park Agra में, लघु उद्योग विकास निगम लिमिटेड के द्वारा कुछ एग्रो पार्क आपके बनाए जा रहे हैं। तो यूपी में जो एग्रो पार्क बन रहे हैं चार हैं, हापुड़ में, बाराबंकी, वाराणसी और सहारनपुर में आपको यहां पर ये एग्रो पार्क बनाए जाएंगे। इलेक्ट्रॉनिक सिटी किसे कहा जाएगा? इलेक्ट्रॉनिक सिटी यहां पे दो डेवलप की जा रही है, एक तो नोएडा है और दूसरा यहां पे आगरा को बनाया जाएगा। प्लास्टिक सिटी के तौर पर भी यहां पे दो जिलों को डेवलप किया जा रहा है, एक है आपका कानपुर देहात और दूसरा है आपका औरैया। इसी तरीके से निकिडा सिटी, निकिडा सिटी जो है आपका कानपुर और उन्नाव, यहां पे दो जिले इसमें भी विकसित किए जा रहे हैं। सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क यूपी में आपको नोएडा, कानपुर, लखनऊ और प्रयागराज चार जिलों में या चार सिटीज में आपको ये पार्क डेवलप किए जाएंगे। इसी तरीके से निर्यात औद्योगिक पार्क आपको आगरा और गौतम बुद्ध नगर में बनाए जा रहे हैं। ट्रांस गंगा परियोजना ये कानपुर और उन्नाव के मध्य यहां पर डेवलप की जाएगी। साथ ही भूखंड उपलब्ध कराने के लिए कुछ ग्रोथ सेंटर यूपी में बनाए जा रहे हैं। कौन कौन से ग्रोथ सेंटर हैं? तो एक है आपका बिजौली में झांसी, और जौनपुर आपका है, कानपुर देहात है, शाहजहांपुर है, डिबियापुर जो कि औरैया पड़ता है। ये भूखंड उपलब्ध कराने के लिए, कहने का मतलब कि कोई भी आपकी योजना आपको स्थापित करनी है तो उसके लिए आपको भूमि चाहिए होगी, तो ये भूमि आपको उपलब्ध कराने के लिए यहाँ पे कुछ ग्रोथ सेंटर आपको डेवलप किए गए हैं। इसके अलावा कई सारे इनलैंड आपको कंटेनर सिटी डेवलप की जा रही है। यहाँ पे कुछ डिपो बनाए गए हैं जहाँ पे पर्टिकुलर प्रोडक्ट लाकर आपको डंप किया जाएगा और वहीं से फिर आपको आगे सेल आउट किया जाएगा। तो यहाँ पर कहाँ कहाँ है लैंड कंटेनर डिपो? एक तो मेरठ में है, दूसरा सहारनपुर, आगरा, कानपुर, फिरोजाबाद, मुरादाबाद, भदोही। सात आपके लैंड कंटेनर डिपो हैं जो कि आपको यूपी में बनाए जा रहे हैं। इसके अलावा प्रदेश में कई आपके क्लस्टर्स आपको बनाए गए हैं। अब तक यहां पर देखा जाए तो आपको करीब ऐसे 10 क्लस्टर्स का निर्माण किया जा चुका है यूपी के विभिन्न क्षेत्रों में। जैसे है एक कारपेट क्लस्टर है, कारपेट यानी कि कालीन से रिलेटेड जो आपके औद्योगिक आपके उद्योग हैं। क्लस्टर्स का मतलब होता है एक समूह, ठीक है। क्लस्टर्स का मतलब क्या होता है? समूह, जहां पर पर्टिकुलर किसी एक ही प्रकार के उद्योग या कार्यों से रिलेटेड आपके कंपनियां हो गई या फिर आपको छोटे-छोटे आपके दुकानें, शॉप्स हो गई, उसको हम बोलते हैं एक तरीके का क्लस्टर्स। तो यहां पर देखिए जो कारपेट क्लस्टर्स डेवलप किया गया है कहां पे है? भदोही में। इसी तरीके से ग्लास बीड्स क्लस्टर है वाराणसी में, पॉटरी क्लस्टर्स हैं बुलंदशहर में, कैंची क्लस्टर्स मेरठ में, लेदर क्लस्टर्स गोरखपुर में, कालीन क्लस्टर्स मिर्जापुर में, मिंट क्लस्टर्स बदायूं में, मेगा हथकरघा क्लस्टर्स वाराणसी में, और ब्लैक पॉटरी क्लस्टर्स आजमगढ़ में और सिल्क ब्रोकेट क्लस्टर आपके वाराणसी में डेवलप किया जा रहा है यूपी में। तो ये काफ़ी सारे आपके उद्योग, परियोजनाएँ, निवेश, सिटीज़ ये आप यहाँ पर देख सकते हैं जो कि डेवलप किए जा रहे हैं। इसके बाद कुछ निवेश मित्र योजना उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा लाई गई ताकि यहाँ पर यूपी में इन्वेस्टमेंट को बढ़ावा दिया जा सके, अलग-अलग प्रोजेक्ट्स को लेकर यहाँ पर आपको निवेश के लिए आपको आकर्षित किया जा सके। वर्तमान में देखें तो एक एक जिला उद्योग केंद्रों की यहाँ पर स्थापना इसके लिए की जा रही है और प्रदेश सरकार के द्वारा भारी और मध्यम लघु उद्योगों के निवेश प्रस्तावों को सुविधाजनक बनाने के लिए इस योजना को बढ़ावा दिया जा रहा है। तो देखिए यहाँ पे जो मूल कमी है यूपी में, जैसा हमने कहा कि कृषि आधारित अर्थव्यवस्था है और आपको भारी उद्योगों की और विनिर्माण उद्योगों की यहाँ पे आवश्यकता है और उसी के लिए यहाँ पर आपको ऐसे उद्योगों के लिए निवेश भी आपको ज़्यादा चाहिए, क्योंकि सरकार की भी क्षमता एक सीमित होती है, इसीलिए आपको निजी सेक्टर, विदेशी पूंजी, एफडीआई आपको बड़ी मात्रा में चाहिए होगी और इसके लिए निवेश मित्र जैसी योजनाएँ आपके लिए लाभदायक हो सकती हैं। चलिए अब बात करते हैं उत्तर प्रदेश के कुछ प्रमुख निर्यात जोन और इन निर्यात जोनों से क्या-क्या यहाँ पे आपको निर्यात किया जाता है, कौन से उत्पादों का निर्यात किया जाता है, उसको देख लेते हैं। सबसे पहले देखिए यहाँ पे आपको इस साइड में आपको दिया हुआ है निर्यात कौन-कौन से जोन है, क्षेत्र हैं, और यहाँ पर हम देखेंगे कौन-कौन से उत्पाद इन निर्यात जोनों से निर्यात किए जाते हैं। सबसे पहले यहाँ पे नोएडा है। नोएडा से हम रत्न आभूषण, इलेक्ट्रॉनिक्स, परिधान, चमड़ा, क्लम, कंप्यूटर, सॉफ्टवेयर, हार्डवेयर जैसे आपके उत्पादों का निर्यात करते हैं। आगरा से यहां पर देखिए दूसरा जो आपका निर्यात जोन यूपी में है वो है आगरा, और आगरा से हम हस्तशिल्प सामान, बैग, कलात्मक सामान, संगमरमर उत्पाद, सिल्क कॉर्पोरेट, यहां पर आपको आगरा से सिल्क निर्यात करते हैं। लखनऊ से देखें तो यहाँ पे कंबल हो गया, इसके अलावा बोन का bone carving, miniature, floriculture, हर्सल हर्बल औषधि और आयुर्वेदिक सामान जो होते हैं वो लखनऊ से निर्यात किए जाते हैं। मुरादाबाद से बोन ज्वेलरी, कलात्मक आभूषण, आर्ट मेटल वेयर पर आपको मुरादाबाद से, और कानपुर से जो है परफ्यूम, तेल, मसाले, फार्मास्यूटिकल्स, हैंडलूम, रसायन, सॉफ्टवेयर और चमड़ा उत्पाद जो होते हैं कानपुर से निर्यात किया जाता है। वाराणसी आपका लकड़ी के खिलौने, रेशम और साथ ही साथ यहाँ पे ऊनी हस्तशिल्प जो होते हैं आपके वाराणसी से यहाँ पर आपके उत्पादों का निर्यात किया जाता है। तो ये आपके छह निर्यात जोन हैं यूपी में जो कि आपके इन उत्पादों का निर्यात करते हैं। इसके अलावा एक फैक्ट है, प्रदेश के हरदोई जिले में आपको प्रदेश की पहली आयुर्वेदिक दवा उद्योग की स्थापना न्यू इंडिया फार्मास्यूटिकल्स के नाम से की गई है। तो ये तो हमने देख लिया उत्तर प्रदेश के आपके प्रमुख क्लस्टर्स हो गए, औद्योगिक सिटीज और पार्क हो गए, और साथ ही साथ यहाँ आपके आपके प्रमुख निर्यात जोन के बारे में हमने पढ़ लिया। अब आइए यहाँ पर देखते हैं उत्तर प्रदेश के जो प्रमुख शोध संस्थान हैं, उत्तर प्रदेश कौन कौन से प्रमुख शोध संस्थान हैं, कहाँ कहाँ स्थापित है और किस किस क्षेत्र से संबंधित ये आपके शोध संस्थान हैं।
सबसे पहले यहाँ पे हापुड़ में है एक भारतीय अनाज भंडारण प्रबंधन शोध संस्थान, ये यूपी में कहाँ पे है? हापुड़ में है। दूसरा गाजियाबाद में स्थित है दो आपके अनुसंधान संस्थान, एक है आपका राष्ट्रीय जैव उर्वरक विकास केंद्र और दूसरा है कपड़ा शोध संस्थान। इसी तरह लखनऊ में आपके ऐसे चार केंद्र हैं। लखनऊ में कौन कौन सा है? राष्ट्रीय सूती वस्त्र संस्थान और सुदूर संवेदन अंतरिक्ष केंद्र से रिलेटेड, उत्तर प्रदेश यहाँ पे कृषि अनुसंधान परिषद और राष्ट्रीय सांस्कृतिक संपदा संरक्षण अनुसंधान शाला, ये चारों आपकी लखनऊ में स्थित कुछ शोध और अनुसंधान संगठन है। इसके अलावा कानपुर की बात करें तो यहाँ पर केंद्रीय सूती वस्त्र संस्थान, जेके कैंसर संस्थान और भारतीय चमड़ा रंगाई और जूता जो संस्थान है, ये तीन संस्थान आपको कानपुर में है। एक और है इसमें नो, ग्रेटर नोएडा में। ग्रेटर नोएडा में आपका वीवी गिरी राष्ट्रीय श्रम संस्थान, राष्ट्रीय उद्यमिता लघु व्यवसाय विकास संस्थान और कोशिकी व निवारण अर्बुद शास्त्र संस्थान, ये सारे के सारे आपके नोएडा, ग्रेटर नोएडा में स्थित हैं। तो ये तो हमारा हो गया उत्तर प्रदेश से रिलेटेड जितने भी आपकी इंडस्ट्रियल फैक्चुअल डेटास थे वो हमने सारा कुछ देख लिया। एट द लास्ट एक टॉपिक है जो कि इंपॉर्टेंट हो सकता है, आपके एग्जाम के लिए ज़रूरी है, पूछा जा सकता है, वो है पंद्रहवें वित्त आयोग के द्वारा उत्तर प्रदेश के लिए कौन-कौन सी यहाँ पे प्रमुख सिफारिशें की गई हैं और क्या-क्या किस-किस फील्ड से रिलेटेड यहाँ पे जो डेटा है वो आपको देखना जरूरी है। ये अगर आपसे ये प्रश्न पूछा जाए, बेसिकली आपको पंद्रहवें वित्त आयोग से रिलेटेड क्वेश्चन बनेगा ही बनेगा, या तो वो आपको ओवरऑल पूछ सकते हैं इंडिया के पर्पज से, और अगर हम यूपी बेस्ड भी अगर आपको क्वेश्चन पूछा जाए तो आपको पता होना चाहिए। बेसिकली आपने पंद्रहवें वित्त आयोग के बाकी रिपोर्ट्स तो आपने पढ़ लिया होगा, लेकिन स्पेशली आपको यूपी बेस्ड क्या क्या यहाँ पे आपको जानकारी है या नहीं है तो उसको हम यहाँ पर देख लेंगे। चलिए यहाँ पे आयोग की सिफारिशें इसमें हम पढ़ लेंगे, बाकी आपका बजट इत्यादि हो गया। उत्तर प्रदेश का जो करंट अफेयर्स का वीडियो है उसको जरूर देख लीजिएगा एक बार, ये टॉपिक्स क्योंकि चल ही रहे हैं इसलिए उत्तर प्रदेश के करंट अफेयर्स का वीडियो एक दो बार रिवीजन कर लीजिए, क्योंकि जितनी भी आपकी न्यू डेवलपमेंट हैं, बजट इत्यादि है और नई जो जानकारियाँ हैं, सरकारी नीतियाँ, पॉलिसीज हैं, वो सब उसी में है, तो उसको एक दो तीन बार जरूर देख लीजिएगा, वहां से काफ़ी क्वेश्चन आपके करंट बेस्ड जो भी होगा वो वहीं से आने वाले हैं। चलिए देखते हैं पंद्रहवें वित्त आयोग की क्या-क्या संस्तुतियां हैं जो उत्तर प्रदेश को लेकर यहां पर की गई हैं। सबसे पहले देखिए यहाँ पे पंद्रहवें वित्त आयोग का जो गठन हुआ था एन के सिंह की अध्यक्षता में गठित हुई थी, और इस आयोग ने केंद्रीय करों के विभाज्य पूल में राज्यों का जो हिस्सा है 2021 से 26 की अवधि के लिए उसे निर्धारित किया है 41%। ये कई बार ये वाला जो टॉपिक है ये पूछा जाता है कि राज्यों को केंद्र के हिस्से से जो भी आपका मिलना है, करों से, कर जो होता है, जो टैक्सेस होते हैं उसमें से कितना पैसा राज्यों को स्थानांतरित किया जाएगा, वित्त आयोग ने कितने की सिफारिश, कितने परसेंटेज की, तो ये आपका 41% है। कितना है? 41% है। चलिए आइए यहाँ पर देखते हैं कि पंद्रहवें वित्त आयोग के द्वारा जो राज्यों को स्थानांतरित करने के लिए बोला जाता है, ये जो 41% उन्होंने निर्धारित किया है उसके लिए मानदंड क्या होते हैं और ये भारांश यहाँ पर कितना कितना इन मानदंडों के लिए रखा गया है।
तो देखिए यहाँ पे है जनसंख्या है 2011 की, ठीक है, मानदंड है एक साइड आपको लिखे हुए हैं। यहाँ पर जो भारांश दिया गया है वो 2021 से 2026 के लिए यहाँ पर है। इसके साइड में यहाँ पर 2020-21 के लिए जो यहाँ पर प्रतिवेदन दिया गया, जो सिफारिशें की गई थी, और ये 2015 से 2020 अर्थात 14वें वित्त आयोग के द्वारा जो सिफारिशें की गई थी, तो तुलनात्मक अध्ययन भी हम यहाँ पर कर लेते हैं। अगर आपसे तुलनात्मक तौर पे क्वेश्चन पूछा जाए कि यहाँ पर कई बार ऐसे भी क्वेश्चन आते हैं कि 15वें वित्त आयोग ने आ, केंद्रीय करों के विभाज्य पूल से राज्यों को जो आपको हिस्सेदारी यहाँ पर की सिफारिश की है वो पिछले अर्थात कि 14वें वित्त आयोग की तुलना में कम है या ज्यादा है या कितने परसेंट है, तो इस तरह के प्रश्न आपको पता होने चाहिए। पिछली बार कितना था तो 42 था, ठीक है, उसे यहाँ पर इन्होंने कम करके 41 कर दिया, एक परसेंट की कमी लाई है। अब देखते हैं यहाँ पे भारांश, तो यहाँ पे देखिए जनसंख्या है, क्षेत्रफल है, आय अंतराल है, वन एवं पारिस्थितिकी है, जनसांख्यिकी निष्पादन है और कर प्रयास या राजकोषीय प्रयास। यहाँ पे छह मानदंड यहाँ पर बनाए गए हैं और इन छह मानदंडों के आधार पर राज्यों को यहाँ पर स्थानांतरित किया जाएगा धन केंद्रों के द्वारा राज्य को। ये सिफारिश की गई है आपको किसके द्वारा, वित्त आयोग के द्वारा। तो यहाँ पर देखिए वित्त आयोग ने जनसंख्या को 15% यहाँ पे भारांश दिया है 2020-21 के लिए, जबकि सॉरी 2021 से 26 के लिए। यही था आपका 2020-21 में भी आपको 15 ही परसेंट था, लेकिन जो 14वें वित्त आयोग की रिपोर्ट थी उन्होंने इसे साढ़े सत्रह परसेंट, सत्रह दशमलव पांच प्रतिशत कहा था, तो यहाँ पर ये ढाई परसेंट कम किया गया है। दूसरा, क्षेत्रफल के आधार पर जो भारांश दिया जाएगा 2021 से 26 के लिए वो 15 प्रतिशत है। 2020-21 में भी ये 15 प्रतिशत था और 2015 से 20 में 14वें वित्त आयोग की सिफारिश में भी ये 15 ही परसेंट था। इसके बाद तीसरा जो मानदंड है वो है आय अंतराल। आय अंतराल में अगर आप देखें तो ये है आपका 2021 से 26 अगले पांच वर्षों के लिए 45 परसेंट यहां पर आय अंतराल के रूप में भारांश दिया गया है, जबकि 2020-21 में यहां पर उन्होंने 45 परसेंट ही रखा था। कोई कमी यहां पर कोई चेंजेस नहीं किए गए हैं। साथ ही 2015 से 20 जो कि 14वें वित्त आयोग ने जो सिफारिश की थी उन्होंने इसे 50 परसेंट रखा था, अर्थात कि 5 परसेंट यहां पर कम रखा गया है 15वें वित्त आयोग में। चौथा यहां पे भाव है आपका वन एवं पारिस्थितिकी, ये भी यहां पर कोई चेंज नहीं है। 2021 से 26 में 10 परसेंट है, 2020 से 21 में भी ये 10 परसेंट था और 2015 से 20 में ये कम था, सिर्फ 7.5 परसेंट था, तो इसे 2.5 परसेंट बढ़ा दिया गया है। तो एक तरीके से आपके एनवायरनमेंट की इंपॉर्टेंस यहाँ पर बढ़ाई गई है। इसके अलावा जनसांख्यिकी निष्पादन को यहाँ पे साढ़े बारह परसेंट आपको 2021 में रखा गया है, साथ ही 2021 से 26 में भी ये साढ़े बारह परसेंट है, लेकिन 2015 से 20 में ये सिर्फ 10 परसेंट था, तो ढाई परसेंट यहाँ पे जनसंख्या निष्पादन अर्थात एक तरीके से जो जनसंख्या की बढ़ती हुई स्थिति है उसको लेकर सरकार की तरफ से क्या प्रयास किए जा रहे हैं, जो बेहतर प्रयास करेगा उसे यहाँ पर अच्छा वेटेज भी दिया जाएगा।
और एट द लास्ट ये आपको पंद्रहवें वित्त आयोग ने नया जोड़ा है, जो कि चौदहवें वित्त आयोग की सिफारिशों में या जो वेटेज था, भारांश था या मानदंड था, वो आपको ये सम्मिलित नहीं था उनमें, लेकिन पंद्रहवें वित्त आयोग ने अपनी रिपोर्ट में इसे नया यहाँ पे सम्मिलित किया है। क्या है ये? कर या राजकोषीय प्रयास। सरकार को जो घाटा होता है, तो राजकोषीय प्रयास के अंतर्गत किस तरीके सरकार के द्वारा अपने राजकोषीय घाटे को कम करने को लेकर प्रयास किए जा रहे हैं, इसको कितना वेटेज दिया गया है? तो 2021 से 26 में ढाई परसेंट है, 2020-21 में भी ये ढाई परसेंट था, और 2015 से 20 अर्थात चौदहवें वित्त आयोग की रिपोर्ट में ये आपका मानदंड था ही नहीं। तो ये आपको नया है, ध्यान रखना है, ये आपको नया शामिल किया गया है। ये तो हो गया पंद्रहवें वित्त आयोग की अपनी रिपोर्ट में किस तरह के वेटेज दिए गए। हम बात कर रहे थे कि उत्तर प्रदेश को लेकर किस तरीके से सिफारिशें यहाँ पर की गई हैं। तो देखिए यहाँ पर पहला डेटा जो यूपी का है, आपको ध्यान में रखना है कि केंद्र द्वारा हस्तांतरित करों विभाज्य पूल में अधिकतम हिस्सेदारी वाले शीर्ष तीन राज्यों में सबसे ज्यादा जो आपको आ, अधिकतम हिस्सेदारी यहाँ पर किन तीन राज्यों को मिली है केंद्रीय कर से, तो उसमें सबसे पहला स्थान है उत्तर प्रदेश का, दूसरा है बिहार का और तीसरा है मध्य प्रदेश का। इन तीन राज्यों को सबसे ज्यादा केंद्र से आपको कर हस्तांतरित होने वाले हैं, जिसमें यूपी का स्थान पहला है। कितने परसेंट मिलने वाला है? तो देखिए यहाँ पे 2015 से 20 तक ये था सेवेंटी नाइन, सॉरी, सत्रह दशमलव नौ पांच नौ था, 2020-21 में सत्रह दशमलव नौ तीन एक रहा, और दो हज़ार बीस, इक्कीस से 26 में जो कि अब यहाँ पर दिया जाएगा, 2021 से 26 चल रहा है, इसके लिए यहाँ पे जो आपको वेटेज है, जो भारांश दिया जाए, जो आपको कर हस्तांतरण किया जाएगा, सत्रह दशमलव नौ तीन नौ परसेंट आपको यहाँ पर हस्तांतरित किया जाएगा यूपी को, बिहार को दस दशमलव जीरो पांच आठ और मध्य प्रदेश को सात दशमलव आठ पांच जीरो आपको 2021 से 26 के दौरान हस्तांतरित किए जाएंगे। पिछले के मुकाबले अगर हम देखें तो यहाँ पर आपको बिहार का बढ़ा है, थोड़ा सा घटा आपको पिछले वर्ष की तुलना में देखें 2020-21 में बिहार का था दस दशमलव जीरो छह एक जो कि घटकर हो गया दस दशमलव जीरो पांच आठ, और एम मध्य प्रदेश का भी यहाँ पर सात दशमलव आठ आठ छह था जिसे घटाकर कर दिया है सात दशमलव आठ पांच जीरो। तो यहाँ पर कमी आई है, यूपी का बढ़ा है, लेकिन शीर्ष तीन राज्यों के दृष्टिकोण से आपको ध्यान रखना है उत्तर प्रदेश, बिहार और मध्य प्रदेश। अब चलिए यहाँ पर वर्ष 2021 से 26 हेतु पंद्रहवें वित्त आयोग के द्वारा उत्तर प्रदेश को प्रदत्त प्रमुख सहायता अनुदान का विवरण यहाँ पर दिया गया है। कहने का मतलब जो अनुदान यहाँ पर दिया जाएगा यूपी में किस किस क्षेत्र में और कितने कितने परसेंट यहाँ पर अनुदान पंद्रहवें वित्त आयोग ने सिफारिश की है। तो इसमें देखिए पहला है राजस्व घाटा अनुदान, यूपी को एक भी रुपया नहीं मिलने वाला है। राजस्व घाटा अनुदान के अंतर्गत यूपी को जीरो बैलेंस है, कुछ भी पैसा नहीं मिलने वाला है। वहीं सभी राज्यों को अगर हम देखें तो अन्य राज्यों को मिलाकर के अगर पूरे राज्य को मिलाकर देखें तो उन्हें हस्तांतरित किया जाएगा उनतीस हजार सॉरी दो लाख चौरानवे हजार पाँच सौ चौदह करोड़ रुपए केंद्र के द्वारा यहाँ पर राज्यों को अनुदान के रूप में दिया जाएगा, लेकिन यूपी का हिस्सा जीरो है, उसमें कोई यहाँ पर उनको पैसा नहीं मिलेगा। दूसरा है स्थानीय निकायों को अनुदान कितना मिलेगा, तो यहाँ पर सड़सठ हजार एक सौ साठ करोड़ रुपए केंद्र से राज्यों को मिलने वाला है, अर्थात यूपी को मिलने वाला है। टोटल मिलाकर अगर देखें, टोटल केंद्र से राज्यों कितना स्थानांतरित किया जाएगा, तो ये है बयालीस हजार सॉरी चार लाख सत्ताईस हजार नौ सौ ग्यारह करोड़ रुपए, और यूपी का जो हिस्सा है वो पंद्रह दशमलव छह नौ परसेंट जो है वो यूपी को स्थानांतरित किया जाएगा। अब स्थानीय निकायों को जो अनुदान दिया जा रहा है इसमें भी कई पार्ट हैं, जैसे कि स्वास्थ्य अनुदान है। स्वास्थ्य अनुदान के रूप में 9,716 करोड़, टोटल जो है वो सत्तर हजार इक्यावन करोड़ है। अगर हम परसेंटेज वाइज बात करें तो ये तेरह दशमलव आठ सात परसेंट है। इसी तरह ग्रामीण स्थानीय निकायों को जो अनुदान मिलने वाला है वो अड़तीस हजार बारह करोड़ है, जो कि टोटल यहाँ पर सभी राज्यों को मिलाकर ये तेईस हजार दो लाख छत्तीस हजार आठ सौ पांच करोड़ है। यूपी का सिर्फ परसेंटेज अगर आप इसमें निकालें तो है 16.05% आपको ग्रामीण अनुदान के रूप में यहाँ पर मिल रहा है, ग्रामीण स्थानीय निकाय के रूप में। ग्रामीण है तो शहरी भी होगा। शहरी स्थानीय निकायों को आपको 19,432 करोड़ रुपए मिल रहे हैं, जो कि टोटल राशि का करीब यहाँ पर देखा जाए जो टोटल राशि है आपको एक लाख इक्कीस हजार पचपन करोड़, और यूपी का इसमें परसेंटेज है 16%। इसके बाद आता है आपदा प्रबंधन। देखा जाए तो यूपी में आपदा प्रबंधन के दृष्टिकोण से स्थितियां बहुत ज्यादा आपदा सिवाय बाढ़ इत्यादि की आपको देखने को ज्यादा मिलती नहीं है। तो आपदा प्रबंधन के लिए यहाँ पे दस हजार छह सौ पचासी करोड़ रुपए यूपी को मिलने वाले हैं। टोटल केंद्र के द्वारा जो आपदा प्रबंधन के लिए राशि आवंटित की जा रही राज्यों को एक लाख बाईस हजार छह सौ एक करोड़ रुपए, और यूपी का हिस्सा है सिर्फ, सिर्फ इसमें 8.72%। इसके अलावा प्रमुख क्षेत्रों के लिए विशिष्ट अनुदान भी जारी करने की सिफारिश पंद्रहवें वित्त आयोग के द्वारा की गई है, जिसमें यूपी को पंद्रह हजार सात सौ इक्यासी करोड़ रुपए आपको आवंटित किए जाएंगे, जबकि टोटल मिलाकर एक लाख बाईस हजार करोड़ बाईस हजार सैंतीस करोड़ रुपए केंद्र सरकार के द्वारा राज्यों को हस्तांतरित करना है। और यूपी को जो परसेंटेज वाइज अगर देखें तो बारह दशमलव नौ तीन परसेंट आपको यूपी को मिलेगा। अब ये जो प्रमुख विशिष्ट क्षेत्र हैं ये हैं कौन-कौन से, तो इसमें देखिए आता है आपका स्वास्थ्य। स्वास्थ्य के लिए यूपी को मिलेगा छह हजार पाँच सौ सॉरी छह हजार एक सौ पचास करोड़ रुपए, टोटल है इकतीस हजार सात सौ पचपन करोड़ रुपए, और यूपी का हिस्सा है उन्नीस दशमलव पाँच सात करोड़ रुपए। इसी तरह प्रधानमंत्री आपको, अ, ग्रामीण जो सड़कें यहाँ पर बनाई जाएंगी उसके लिए एक हज़ार चार सौ पैंसठ करोड़ मिलेगा, टोटल सत्ताईस हज़ार पाँच सौ उनतालीस करोड़, और यूपी का हिस्सा है आपको नौ दशमलव सात परसेंट। सांख्यिकी के लिए एक सौ चौदह करोड़ रुपए, टोटल ग्यारह सौ पचहत्तर करोड़ रुपए आपको हस्तांतरित किया जाएगा केंद्र के द्वारा राज्यों को, और यूपी का हिस्सा है इसमें nine point seven zero crore. Judiciary अर्थात कि न्यायालय के विकास के लिए यहां पर यूपी को मिलेगा एक हज़ार आठ सौ पच्चीस करोड़ रुपए केंद्र के द्वारा राज्यों को, सॉरी यूपी को। टोटल राज्यों को मिलेगा दस हज़ार चार सौ पच्चीस करोड़ रुपए और यूपी का हिस्सा है इसमें सत्रह दशमलव पांच एक परसेंट। इसके साथ साथ उच्च शिक्षा को भी यहां पर यूपी के लिए आठ सौ तिरानवे करोड़ रुपए यहां पर स्थानांतरित किए जाएंगे। टोटल उच्च शिक्षा के लिए केंद्र सरकार के द्वारा छह हज़ार एक सौ तैंतालीस करोड़ रुपए दिए जा रहे हैं और यूपी का हिस्सा है इसमें चौदह दशमलव पांच चार परसेंट। इसी तरीके से कृषि के लिए आपको पांच हज़ार तीन सौ चौंतीस करोड़ रुपए यूपी को मिलेंगे। टोटल पैंतालीस हजार करोड़ रुपए में से पांच हज़ार तीन सौ चौंतीस करोड़ रुपए यूपी को मिलेगा, अर्थात कि देखा जाए तो उन्नीस दशमलव पांच चार परसेंट यहां पर यूपी को मिलने वाला है। सॉरी, कृषि के लिए यहाँ पे ग्यारह दशमलव आठ पांच परसेंट यहाँ पे यूपी को मिलेगा। और एट द लास्ट एक और अनुदान मिलेगा, वो है राज्य विशिष्ट अनुदान, जो है टोटल उनचास हजार पांच सौ निन्यानवे करोड़ में से तीन हजार चार सौ पंचानवे करोड़ रुपए यूपी को मिलेंगे, अर्थात कि seven point zero five percent rupees जो होता है वो आपको यूपी को मिलेगा। तो ये पंद्रहवें वित्त आयोग के द्वारा यूपी बेस्ड आपको कुछ सिफारिशें की गई हैं जिसे आपको ध्यान रखना है। किसी भी तो ऐसा भी पूछा जा सकता है जैसे कि पंद्रहवें वित्त आयोग के द्वारा स्थानीय ग्रामीण उत्तर प्रदेश के ग्रामीण स्थानीय निकाय के लिए कितना परसेंटेज यहाँ पर आपको आवंटित करने की बात की गई है। तो इस तरह की जो भी क्वेश्चन अगर बनता है, एनी चांस एनी हाउ कुछ भी क्वेश्चन आता है तो ये आपको ध्यान रखना है। एक चीज और जाते जाते ये भी आपको बता देता हूं, जिस तरीके से हमने यहाँ पर देखा कि सर्वाधिक रूप से अर्थात सब शीर्ष तीन राज्य कौन से हैं जिन्हें केंद्र द्वारा हस्तांतरित करों में से विभाज्य पुल में सबसे ज्यादा हिस्सा मिल रहा है, उसी तरीके से कई बार सर्वाधिक के बजाय सबसे कम भी पूछा जाता है। तो नाम सिर्फ ध्यान रखिएगा इसमें, केंद्र सरकार के द्वारा हस्तांतरित करों विभाज्य पूल में से न्यूनतम हिस्सेदारी वाले तीन जो राज्य हैं वो हैं गोवा, सिक्किम और मिजोरम। कौन से? गोवा, सिक्किम और मिजोरम है। चलिए, तो अब यहां पर ये तो हो गई उत्तर प्रदेश को बेस्ड यहां पर क्या-क्या सिफारिशें की गई। अब यहां पर जाते से जाते आपको पंद्रहवें वित्त आयोग से रिलेटेड कुछ फैक्ट और डेटा बता देते हैं, क्योंकि अगर हम पंद्रहवें वित्त आयोग के बारे में पढ़ रहे हैं तो ये भी थोड़ा बहुत पता होना चाहिए कि पंद्रहवें वित्त आयोग क्या है और किस किस तरीके से सिफारिशें और गठन कैसे हुआ है। तो यहाँ पे देखिए, आर्टिकल दो सौ अस्सी एक के तहत राष्ट्रपति के द्वारा इसका गठन 2017 में किया गया पंद्रहवें वित्त आयोग का, और इनके द्वारा तीन प्रकार की यहाँ पर सिफारिशें की गई हैं। पहला, केंद्र व राज्यों के मध्य करों के शुद्ध आगतों के वितरण और राज्यों के बीच ऐसे आगतों के तत्संबंधी भाग का आकलन और आवंटन किया जाए। दूसरा, भारत की संचित निधि में से राज्यों को राजस्व में सहायता अनुदान को शासित करने वाले सिद्धांत और संविधान के अनुच्छेद 275 एक विनिर्दिष्ट प्रयोजनों के भिन्न प्रयोजनों के लिए अनुच्छेद 275 के अधीन राजस्व में सहायता अनुदान के रूप में राज्यों को सदत्त यहाँ पर की जाने वाली धनराशि की यहाँ पर आपूर्ति की जानी चाहिए। और तीसरा, राज्य के वित्त आयोग द्वारा की गई सिफारिशों के आधार पर राज्य में पंचायतों और नगर पालिकाओं के संसाधन आपूर्ति के लिए किसी राज्य की संचित निधि के संवर्धन हेतु यहाँ पर आवश्यकता है। कहने का मतलब यहाँ पर स्थानीय निकायों, ग्रामीण निकायों को मजबूत बनाने की बात की गई है, राज्यों की हिस्सेदारी को यहाँ पर मजबूत बनाने, उनकी आय को बढ़ाने के प्रयास यहाँ पर लगातार किए जाने को लेकर एक कुछ प्रमुख सिफारिशें की गई हैं। इसके अलावा इस साल के जो अगर हम पंद्रहवें वित्त आयोग की सिफारिशें देखें, कुछ विशेष क्षेत्र को लेकर इन्होंने आपको आ, अपनी बातें रखी हैं, जिसमें से आयोग ने केंद्र और राज्यों के बीच वर्तमान जो वित्त व्यवस्था है, घाटे के भरण पोषण संबंधी, नकदी शेष और राजकोषीय अनुशासन कायम रखने के प्रयासों की स्थिति की समीक्षा के साथ साथ राजकोषीय प्रबंधन के लिए राजकोषीय समेकन की रूपरेखा के संदर्भ में भी अपनी सिफारिशें रखी हैं कि जो घाटे हैं उसको नियंत्रित करने को लेकर केंद्र स्तर पे और राज्य स्तर पर किस तरीके से कार्य किए जा रहे हैं। साथ ही यहाँ पर इसे अलग-अलग न देखा जाए, बल्कि यहाँ पर इसे कॉमन एक राजकीय समेकन किया जाए जो कि केंद्र और राज्य को मिलाकर यहाँ पर किया जाए और इसके माध्यम से जो राजकोषीय घाटे की स्थितियां हैं उसे कम करने के प्रयास यहाँ पर होने चाहिए। तो ये सारा कुछ यहाँ पे पंद्रहवें वित्त आयोग की सिफारिशों के तौर पे हम यहाँ पर देखते हैं। तो ये हो गया आपका इकोनॉमिकल बेस्ड सारा आपका क्वेश्चन। बाकी एग्रीकल्चर को लेकर हमने अपने भूगोल में ही पढ़ रखा है। और एट द लास्ट एक चीज़ और है कि यहाँ पे इकोनॉमिकल बेस्ड काफ़ी सारे क्वेश्चन आपकी करंट ओरिएंटेड काफ़ी आते हैं, इसलिए करंट वाला वीडियो जो है यूपी का उसे ज़रूर एक बार देख लीजिएगा, क्योंकि उसमें आपका बजट रिलेटेड जितना भी डेटा है, सरकार की, की जो आपकी लेटेस्ट आपकी डेवलपमेंट हुई थी, जो योजनाएं आई हैं, वो भी आपको उसमें देख लेना है। फिलहाल ये आपका हो गया, इकोनॉमी हो गई। एट द लास्ट आपके एक दो टॉपिक यूपी का और बचता है, तो उसे भी आपको अगले एक दो वीडियो में कंप्लीट करा दिया जाएगा। बाकी आपके टॉपिक्स आप रहे हैं, अपना रिवीजन करते रहिए, डेली पढ़ते रहिए। हिंदी का भी टॉपिक आपका चल ही रहा है, ज़्यादा आपका टॉपिक उसमें पढ़ना नहीं है यूपी में। आ, हिंदी को लेकर छः टॉपिक हैं जो कि बेसिकली आपको प्री में आने हैं। तो कोर्स ज़्यादा बचा नहीं है, आपको 20 तक, जैसे हमने कहा 20 तक आपका कंप्लीट हो जाएगा। रीजनिंग आपको मिल गई है, तो ओवरऑल सारे सब्जेक्ट आपको हो चुके हैं, या तो कंप्लीट हो चुके हैं, या अपलोडेड हैं, या उसकी क्लासेस आपकी चल रही हैं। कोशिश रहेगी आपकी 20 नंबर तक क्लासेस हो जाएँ, तब तक जितना भी क्लासेस चल रही हैं उसको तो कंप्लीट करना ही करना है, और उसके बाद आपका रिवीजन भी साथ साथ करते रहेंगे। चलिए फिर आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर आपको नेक्स्ट वीडियो में कल बाकी सारे जो आपके टॉपिक्स और रह गए हैं उनको लेकर। Thank you so much.